दिख सकते हैं और लड़ू गोपाल के बारे में हम जाना चाहेंगे. कहां से हैंसर? सीतापुर से लड़ू का भोग लेके आये हैं सिरृढाम परभू के चड़्णों में लगाने के लिए और बस आज कल चले थे वहाँ से सीतापुर से पूरी रात चल के गाते वजाते आज सुबेरे यहाँ पर सीराम चन्जी की पावन जन्भूमी पर धर्ती पर पहुंचे हैं अपने लड्डू को पाल के साथ और यहाँ पर राम जी को लेकर बाइस तरी को क्या कुछ खास होने वादा है अब खास इससे जादा और क्या होगा कि वो अपने मूल रूप अपने मूल जगा पे जन्मिस्तली पे बिराजमान होने जा रहे हैं इससे बड़ी या इससे सुन्दर बात तो कोई और होगी नहीं सकती इसलिए कि हमारे लड़ू गोपाल मतुरा से चलकर सीतापूर आये और सीतापूर से लड़ू का भोग लेके अज़िया पहुंचे हैं इस लड्डू है ? 201 के जी पहले तो ये कम का विचार बनते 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 11 किलो के 10 लड्डू और 101 किलो का एक लड्डू बनके यहाँ पर आया है जब कि विचार में पहले गाँ बन रहा था वो वह ज़ा था लेकिन आखरी टाइम मूवमेंट में इस लड़ू का साइज और बढ़ा हो गया प्रचाइम के साइज भी और बढ़ा हो गया और लड़ू ये सारे लड़ू राम जी और बहुग लगने जी राम जी को भोग लगने के लिए लाएएए साथ में लड़ू गॉपाल भी आपके स separate लड़ू गॉपाल भी लाए है मनीशलाड सीतापूर हमारे घर में लड़ू गॉपाल बिराजमान थे जब से ये आए है आज जो भी देन है यहाँ मेरा आना इने की वज़े से मेरा जो है आज ये जीवन धन्य हुआ है सफल हुआ है इनी की पेरना से मैं लड्डू लेकर यहां पर भोग लगाने आया हूँ इनी की पेरना से मेरी मिठाई की दुकान खुली उसका भी नाम लड्डू गोपाल है जो मिठाई की दुखान खुली लड्डू गोपाल नाम है तो फिर लड्डू गोपाल लेके आएंगे ही प्रभू राम के चड़नों में लगाने और एक लड्डू मतुरा से चल कर आए हैं मेरे लड्डू गोपाल और इनका सिर्फ एक ही राम जी से कहना है कि प्रभू अपना बनवा लिये हो मेरा भी बनवाओ स्री राम का योधिया में आगमन है 22 तारीक को और जैसा कि आपने सुना लड्डू गोपाल मतुरा से प्रान पदिश्ठा को लेकर और जैसा कि आपने सुना कि लड्डू गोपाल आए हैं और उनके भोग लगना है और आप देख सकते हैं कितने सारे लड्डू हैं यहां पर जो कि 221 केजी के हैं इसमें से एक जो आप बीज में देख रहे हैं सबसे बड़ा जो लड्डू है वो कम से कम सौ केजी के भी उपर का है और ये लड़ों का भोग सरी राम के चड़नों में अरपित किया जाने वाला है